Good evening all of you. सभी अध्यापक बंधुओं, आप सबको नमस्कार। मैं आज यह वीडियो Cam Scanner पर बनाने जा रहा हूं ताकि इस ऑनलाइन क्लास में आपको कोई भी इमेज खींचने में किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो तथा उसकी क्लियरिटी बरकरार रहे। इसके लिए आज हम एक ख़ास तरह के ऐप जिसको हम Cam Scanner के नाम से जानते हैं उसे प्रयोग करना सीखेंगे। तो Cam Scanner को प्रयोग करने से पहले उसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना ज़रूरी होता है, जिसके लिए हम अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर को सर्च कर देखेंगे, यहाँ प्ले स्टोर हमारा कहाँ है, ये हमारा प्ले स्टोर है। प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के साथ यहाँ हम Cam Scanner को सर्च करेंगे। जैसे ही Cam Scanner को सर्च करेंगे, ये Cam Scanner के लिए ऑप्शन आपको खुल जाएगा और नीचे इंस्टॉल लिखा होगा। जैसे ही हम इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे, हमारा Cam Scanner इंस्टॉल हो जाएगा। चूँकि हमारे मोबाइल में अभी डाटा ऑन नहीं है, इसलिए इंस्टॉल ऑप्शन दिखा नहीं रहा है। चूँकि हमें बस केवल आपको टेंड करना है, Cam Scanner के प्रयोग को सिखाना है हमें केवल। तो आगे देखते हैं। चूँकि मेरे मोबाइल में Cam Scanner पहले से इंस्टॉल है, इसलिए मुझे इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। हम सीधे Cam Scanner पर चलेंगे। तो यहाँ बैक आएंगे और अपने एप्लीकेशन में Cam Scanner को देखेंगे। हमारा जो Cam Scanner है, देखिए इंस्टॉल होने के बाद जैसे ही Cam Scanner इंस्टॉल हो जाएगा, हमारे मोबाइल में इसका आइकन सी एस, देखिए सी एस, इसके नीचे Cam Scanner लिखा हुआ है, सी एस के नाम से बनेगा। इस सी एस के आइकन पे हम टैप करेंगे। जैसे ही टैप करेंगे ये Cam Scanner खुल जाएगा। अब इस Cam Scanner का ये ऐप खुल चुका है। इसमें देखिए ऑलरेडी मैंने तीन पीडीएफ बना के रखा है और चौथा जो पीडीएफ है उसे आपको बनाना सीखना है। तो सबसे पहले जैसे ही आप ओपन करेंगे इस तरह से ऐप खुलेगा। उस ऐप में नीचे ये कैमरा दिया हुआ है, कैमरे पर आप टैप करेंगे। जैसे ही कैमरे पर आप टैप करेंगे ये Cam Scanner ऐसे खुलेगा। अब इसे हम क्या करेंगे, जिस जिस पेज को हमें स्कैन करना है उस पर कैमरे को सेट करेंगे। सेट करने के साथ हम इससे उसका एरिया सेट करते हुए कैमरे को प्रेस करेंगे। जैसे ही प्रेस करेंगे ये देखिए आपका जो है ये पेज आपने कैमरे से खींच लिया है। उसके बाद इसके एरिए को हम सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए मैंने एरिया सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के साथ जो भी आप एरिया लेना चाहते हैं उसे हम ये सेट करेंगे। सेट करने के साथ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट करने के साथ ये क्रॉपिंग करेगा, इमेज को क्रॉपिंग कर लिया। देखिए क्रॉपिंग करने के साथ क्लियरिटी देखिए, देखिए आपने जो खींचा है उसकी क्लियरिटी कितनी अच्छी है। अब इसके बाद आप सेव बटन पे, ये जो सेव राइट बटन है इस पे आप टैप करेंगे। जैसे ही टैप करेंगे ये सेविंग होने लगेगा। सेविंग होने के साथ देखिए आपका पहला पेज आपका सेव हो गया। उसके बाद आपको दूसरा पेज आपको खींचना है तो देखिए उसके बगल में ये दिखाई दे रहा है, tap to add new page लिखा हुआ है। अब यह यहाँ ऑटोमेटिक दूसरा पेज सेट होगा। उसके लिए फिर पुनः फिर उसी तरह से कैमरे पर आप पुनः फिर टैप करेंगे। टैप करने के साथ पुनः जो आपका दूसरा पेज है उसे को हम खींचेंगे, ऐसे पूरा एरिया लेते हुए खींचेंगे, बिल्कुल एकदम फ्री होकर के खींचेंगे, ऐसे खींचेंगे। जैसे ही खींचेंगे ये प्रोसेसिंग हुआ। प्रोसेसिंग के बाद फिर इस तरह से आपका एरिया बन करके आ गया। इससे हम एरिया फिर अपना ले लेंगे जितना एरिया हमको लेना है। उसके बाद पुनः फिर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपकी क्रॉपिंग होगी। क्रॉपिंग होने के बाद इसमें जो मैजिक कलर होता है वो बिल्कुल सेट कलर होता है, इसमें आपको बिल्कुल क्लियरिटी मिलेगी, आप उसमें कोई चेंजिंग नहीं करेंगे। उसके बाद सेव राइट बटन पे टैप करेंगे। जैसे ही टैप करेंगे आपका ये इमेज देखिए दूसरा पेज ऑटोमेटिक सेव हो गया। सेव होने के साथ तीसरा पेज भी ऑटोमेटिक आ गया। अब ये प्रोसेस करने के बाद आप तीन चार जितना पेज चाहें आप उतना खींचते जाइए, जितना आपको एक बार में भेजना है। उसके बाद Cam Scanner के बगल में पीडीएफ बटन है, ये देखिए पीडीएफ आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ये आपका सेव होगा। सेव होने के साथ ये आपका दिख रहा है Cam Scanner, ये आप इसको शेयर करेंगे। शेयर करने से पहले फिर एक बार बैक आएंगे। बैक होने के बाद ये तीन डॉट वाले बटन है, तीन डॉट वाले बटन पर जाएंगे और रीनेम करेंगे। ये रीनेम किया हमने, ये देखिए रीनेम किया, रीनेम किया। ये ऐसे रीनेम यानी जो फाइल का नाम है ऑटोमेटिक स्कैनर पच्चीस चार दो हज़ार बीस लिख करके आ रहा है। तो चूँकि हम ये चाहते नहीं हैं, इसका हम अपने आधार पे नाम रखना चाहते हैं तो इसे हटा देंगे। और उसके बाद जैसे हमने मान लिया कि इसका नाम, इस फाइल का नाम हम रख रखते हैं, आ, कोई भी सब्जेक्ट नेम चाहे सब्जेक्ट नेम रख सकते हैं, पेज वन के नाम से रखना चाहते हैं पेज वन के नाम से रखिए। तो चलिए मैं इसका नाम रख रहा हूँ C O M P U T E R computer, हाँ, और C H E P T E R, हाँ, चैप्टर वन, चैप्टर वन या टू आप जो रखना चाहें, जैसे मैंने चैप्टर टू रख दिया, कंप्यूटर चैप्टर टू, ओके कर दिया। ओके करने के बाद फिर ये ऊपर जहाँ कंप्यूटर चैप्टर टू है उसी के बगल में एक पीडीएफ आइकन है, उस पर आप सीधे हल्का सा टैप करेंगे। जैसे ही टैप करेंगे ये कंप्यूटर चैप्टर टू देखेंगे आपके स्क्रीन पर आ जाएगी। फिर आप इसको शेयर करेंगे, शेयर पे आप टैप करेंगे। जैसे ही शेयर पर करेंगे आपके पास शेयर वाया आएगा, शेयर वाया ऑप्शन आएगा, जिसमें सबसे पहले सेव टू ड्राइव, उसके बाद save to local, WhatsApp, Gmail, send to PC, upload, print, Word, Bluetooth, OneNote, Skype, digital locker, share to mobile device, share to PC, ये तमाम ऑप्शन आएंगे। लेकिन इस, इसमें हम किसी को टच नहीं करेंगे, सेव टू ड्राइव पे चले जाएंगे। अब सेव टू ड्राइव पे जाएंगे तो ये आपके ड्राइव में देखिए, ये आपका save to drive document title है कंप्यूटर चैप्टर टू, ये पीडीएफ इसका एक्सटेंशन नेम है, आपका ये ईमेल ईमेल है, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं करेंगे और सीधे सेव पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए मैंने सेव पर क्लिक कर दिया। जैसे ही सेव करेंगे ये आपके ड्राइव में जाकर के सेव हो गया है। अब ड्राइव से उस फाइल को अपलोड करना होगा। ड्राइव से फाइल को अपलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको जो है फिर बैक आना पड़ेगा। उसके बाद बैक आने के साथ ये पूछ रहा है कि are you sure you want to quit cam scanner, yes quit now कर देंगे। उसके बाद हम अपने जो भी हमारा ऐप इंस्टॉल है मोबाइल में उसमें ड्राइव में जाएंगे, डाटा को ऑन करेंगे। डाटा को ऑन करेंगे, ये गूगल ड्राइव के नीचे आपको जितनी भी फाइलें आपने अपलोड किया है दिखाएगा और वहीं पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर देंगे तो आपके फाइल मैनेजर में ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी और फिर वहाँ से आप जिसको चाहे उसको आप भेज सकते हैं। ये सरल प्रोसेस है आपके Cam Scanner का। यदि आपको कोई दिक्कत आए तो आप अपने ग्रुप में, टीचर्स ग्रुप में कमेंट करके आप बता सकते हैं। फिर हम चाहेंगे कि फिर आपकी कुछ जो समस्या होगी हम फिर दूसरे तरीके से उसको हम सॉल्व करेंगे। ओके, धन्यवाद।